कॉमेंट्स अविश्वस्निय सफर पर निकलते हैं ये हमारे सोलर सिस्टम के सबसे दूर के हिस्सों से यात्रा करते हैं ये सूरज के करीब आते हैं और अपने पीछे अचंभा और कौतुहल का एक निशान छोड़ जाते हैं कॉमेट्स शुरुवाती सोलर सिस्टम के टाइम कैपस्यूल जैसे हैं ये आइसिस से बने होते हैं इन आइसिस में वाटर आइस तो होता ही है साथ ही फ्रोजन गैसिस भी होते हैं जैसे कारबन डैयोकसाइड और अमोनिया आइस के साथ डस्ट और रॉकी माटीरियल भी मिला होता है यही माटीरियल कॉमेट्स को उनका डाक अपिरिंस देता है जरा आइस क्रीम के एक स्कूप के बारे में सोचो जिसे कुकी क्रम्स में लपेटा गया हो कॉमेट का नुकलियस यानि उसका सॉलिड हार्ट कुछ-कुछ ऐसा ही होता है जैसे-जैसे कोई कॉमेट सूरज के करीब आता है वो गर्म होने लगता है आइस वेपर आइस होने लगता है इससे गैस और डस्ट रिलीज होता है जिससे नुकलियस के चारों ओर एक हेजी क्लाउड बनता है जिसे कोमा कहते हैं ये कोमा बहुत बड़ा हो सकता है कभी-कभी तो एक प्लैनेट से भी बड़ा है ये आईसी वांडर्स आते कहां से हैं? ज्यादतर कॉमेट्स हमारे सोलर सिस्टम के दूर ठंडे इलाकों से आते हैं एक रीजन को ओर्ट क्लाउड गहा जाता है ये एक विशाल स्फेरिकल शेल है जो हमारे सोलर सिस्टम को एक जायन्ट बबल की तरह घेरे हुए है ओर्ट क्लाउड इतना दूर है कि ये मुश्किल से ही सूरज की ग्रैविटी से बंधा हुआ है ये एक कॉस्मिक रिफिजिरेटर की तरह है जो सोलर सिस्टम के बनने के समय से रेमनेंस को प्रिजर्व करके रखा हुआ है नेप्ट्यून के और्बिट के पार थोड़ा करीब कॉमेट्स का एक और रेजर्वार है जिसे काइपर बेल्ट कहा जाता है ये रीजन एक डिस्क के आकार का है ये मार्स और जूपिटर के बीच आस्टरोइड बेल्ट जैसा ही है काइपर बेल्ट कई आईसी बॉडीज का घर है जिसमें प्लूटो भी शामिल है ये आईसी बॉडीज ग्रैविटी की वजह से अपनी जगह से हिल सकते हैं फिर ये सूरज की तरफ अपने सफर पर निकल पड़ते हैं और कॉमेट्स बन जाते हैं Section 4 Cometary Journeys A Celestial Ballet कॉमेट्स सूरज के चारों ओर highly elliptical orbits में यात्रा करते हैं यही वो रास्ता है जो एक कॉमेट लेता है जैसे जैसे यह सूरज की गर्मी के करीब आता है इसकी गती तेज होती जाती है जैसे जैसे कॉमेट गर्म होता है इसकी बर्फ वाशपीकृत होती जाती है जिससे कॉमा बनता है यह उचें लाखों किलोमीटर तक भैल सकती है जिससे रात के आकाश में एक मनमोहक नजारा देखने को मिलता है Section 5 Unlocking the Secrets of Our Past Comets का अध्ययन करने से शुरुआती सोलर सिस्टम के बारे में बहुमूल्य जानकारी मिलती है यह I.C. Wanderers, Cosmic Time Capsules की तरह है यह अर्बों साल पहले मौजूद परिस्थिदियों और Materials के बारे में सुराग रखते है Comets की सनरचना का विशलेशन करके वैज्यानिक ग्रहों के निर्मान खंडों के बारे में जान सकते है वो पानी और कार्बनिक अनुओं के इन प्राचीन यात्रियों द्वारा पृत्वी तक पहुँचाए जाने की संभावना की भी जाच कर सकते है इसके अलावा पृत्वी के वायू मंडल और महासागरों को आकार देने में कॉमेट्स ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई होगी हो सकता है कि वे हमारे ग्रह पर पानी और अन्य आवशक अनू लेकर आए हो इसलिए कॉमेट्स को समझने से खुद जीवन की उत्पत्ति पर प्रकाश पढ़ सकता है क्या आप जानते हैं कि कॉमेट्स की कई पूँचें हो सकती है कॉमेट हेल बॉप ने दो पूँचें प्रदर्शित की एक सफेद डस्टेल और एक नीली आयोन टेल इस खगोलिय नजारे ने दुनिया भर के आकाश देखने वालों को मोहित कर लिया रोजेटा मिशन ने 2014 में एक कॉमेट पर प्रोब उतारा अभूत पूर्व क्लोजब द्रिश्य प्रदान किये कॉमेट्स हमें ब्रह्मांड की विशालता और आश्चर्य की याद दिलाते हैं